परिचाय बच्चो, आज हम अवकल समीकरण सीखेंगे, तो प्रश्न है कि हमें अवकल समीकरण को सीखने की आविशक्ता क्यूं है? क्या कोई बता सकता है? सल, क्योंकि अवकल समीकरण एक अभिव्यक्ती है, जो मात्राओं और उनके परिवर्तन की दर्से संबन्दित है, बहुत अच्छा, कोई और? सल, क्या हम अवकल समीकरण के मात्यम से विकासदर का वडन कर सकते हैं? हाँ, और एक अवकलन समीकरण का हल केवल एक संख्या नहीं है, अपितू एक फलन भी है, क्या ये दिल्चस्प नहीं है? चलो, अब शुरू करते हैं इस पार्ट में आप जानेंगे की अवकलन समीकरण को कैसे हल करते हैं? उद्देश इस पार्ट के अंत में आप निम्न करने में सक्षम हो जाएंगे अवकलन समीकरण की कोटी और घात ग्यात करना अवकलन समीकरण के व्यापक और विशिष्ट हल ग्यात करना दिये हुए व्यापक हल वाले अवकलन समीकरण का निर्मान करना प्रधक्करण चर्विथी द्वारा अवकल समीकरण द्वारा हल निकालना समघातिये अवकल समीकरण को हल करना और रैखिक अवकल समीकरण को हल करना आधार भूत संकल्पनाए एक समीकरण जिसमें स्वातंत्र चर, आश्रे चर एवं उनके अफकलज सम्मिलित होते हैं, एक अफकलन समीकरण कहलाता है एक ऐसा अफकलन समीकरण जिसमें केवल एक स्वातंत्र चर सम्मिलित होता है, सामान अफकल समीकरण कहलाता है उधारण के लिए dy बटा dx माइनस x log x बराबर 0 अफकल समीकरण की कोटी अफकल समीकरण में उपस्थेद उच्चतम अफकलज होती है उधारण के लिए एक बटा x गुणा d2y बटा dx वर्ग बराबर e की खात x एक अफकल समीकरण है उच्चतम कोटी वाले अफकलज अर्थात d2y बटा dx वर्ग की कोटी दो होती है अफकल समीकरण की डिगरी यानी खात अफकल समीकरण में उपस्थेद उच्चतम कोटी के अफकलज की उच्चतम खात उस अफकलज समीकरण की खात कहलाती है उधारण के लिए एक बटा x गुणा d2y बटा dx वर्ग बराबर e की खात x एक अफकल समीकरण है इसे इस रूप में भी लिखा जा सकता है एक बटा x गुणा d2y बटा dx वर्ग सम्पून खात 1 बराबर e की खात x अर्थात उच्चतम कोटी के अफकलज की खात 1 है उधारण निन्नलिकित अफकल समीकरण की कोटी और घात ग्यात करें हल दिया गया है की d2y बटा dx वर्ग की सम्पून खात 3 जमा dy बटा dx बराबर sin x इस अफकल समीकरण में कोटी 2 है और खात 3 है अफकल समीकरण का व्यापक एवं विशिष्ट हल व्यापक हल एक nv कोटी के अफकल समीकरण के लिए व्यापक हल एक ऐसा हल है जिसमें हल में अचर राशी c का मान बदल सकता है उधारण के लिए अफकल समीकरण dy बटा dx बराबर e की खात x-2 इसे समीकरण एक से चिनहित करें व्यापक हल को निम्ल प्रकार से प्राप्त किया जा सकता है समीकरण एक के दोनों तरफ समाकरण करने पर हमें प्राप्त होता है y बराबर e की खात x-2x प्लास c इसे समीकरण दो से चिनहित करें हल में C का मान कुछ भी हो सकता है क्यूंकि जब हम Y का अफगलन करते हैं तो C का मान शूने हो जाता है क्यूंकि एक अचर का अफगलन शूने होता है विशिष्ट हल एक NV कोटी के अफगल समीकरण के लिए विशिष्ट हल एक ऐसा हल है जिसमें अचर राशी C का एक विशिष्ट मान होता है इस प्रकार के हल प्रारंभिक मान समस्याओं में होते हैं अफगलन समीकरण DY बटा DX बराबर E की घाथ X-2 का व्यापखल Y पराबर E की घाथ X-2X प्लास C है जब Y 0 पराबर 3 है इसका तादपर है X बराबर 0 पर Y पराबर 3 है समीकरण 2 में X सथा Y का मान रखने पर हमें प्राब्थ होता है C बराबर 2 अफगलन समीकरण का विशिष्ट हल है Y बराबर E की घाथ X-2X जमा 2 अफगलन समीकरण D Y पराबर D X बराबर 4X-2 का विशिष्ट हल ग्याथ कीजिए जब X बराबर 3 है तब Y पराबर 5 दिया गया है अल दिया गया है D Y बटा D X बराबर 4X-2 D Y बराबर 4X-2 D X दोनों पक्षों का समा कलन करते हैं Y के सापेक्ष एक का समा कलन बराबर X के सापेक्ष 4X-2 का समा कलन Y बराबर 2X बर्ग-2X प्लस C व्यापक्खल है जब Y बराबर 5, X बराबर 3 हो तब 5 बराबर 2 गुणा 3 बर्ग-2 गुणा 3 प्लस C 5 बराबर 18 मैनस 6 प्लस C 5 मैनस 12 बराबर C, C बराबर मैनस 7 दी गई प्रारंभिक इस्थिती के लिए विशिश्ट हल Y बराबर 2X बर्ग-2X मैनस 7 है दिये हुए व्यापक हल वाले अवकल समीकरां का निर्मा स्वेच अचर युक्त तथा XY में एक दिये गई समीकरां से एक अवकलन समीकरां का निर्माण करने के लिए दिये गई समीकरां को X के सापेक्ष निरंतर उतनी बार अवकलिक किया जाता है जब तक एक स्वेच अचर ना आ जाए इन समीकरां का उप्योग स्वेच अचर को हटाने के लिए किया जाता है स्वेच अचर को हटाने से प्राप्त समीकरां को वांचनिये अवकलन समीकरां कहा जाता है समानता यदी दो चरों के बीच का समीकरण में N स्वेच अचर हैं, तब इन स्वेच अचरों को हटा कर प्राब्द हुआ अफकलन समीकरण N कोटी का होगा महतपून बिंदू 1. एक रेखा का समीकरण पाही बराबर Mx प्लस C है, जहां M और C स्वेच अचर है 2. मूल्ग से होकर गुजरने वाली एक रेखा का समीकरण Y बराबर Mx होता है, जहां M और C अचर है 3. वृत्त का समीकरण जिसका केंद्र H के तथा त्रिज्य आर है, X माइनस H पूरे का वर्ग प्लस Y माइनस K पूरे का वर्ग बराबर R वर्ग है उधारण वक्र कुल का अफकलन समीकरण ग्याद कीजिए Y बराबर M cos 6x प्लस N sin 6x जहां M N स्वेच अचर है हल दिया है Y बराबर M cos 6x प्लस N sin 6x इसे समीकरण एक से चिनहित करें समीकरण एक का X के सापेक्ष अफकलन लेने पर हम पाते है इसे समीकरण दो से चिनहित करें समीकरण दो का X के सापेक्ष अफकलन लेने पर हम पाते हैं इसे इस प्रकार से लिखा जा सकता है दी दो वाई बटा दी एक्स वर्ग बराबर मैनस 36 गुणा M cos 6x प्लस N sin 6x इसे समीकरण 3 से चिनहित करते हैं समीकरण 3 में Y का मान रखने पर हम पाते हैं दी दो वाई बटा दी एक्स वर्ग बराबर मैनस 36Y अतैव दी दो वाई बटा दी एक्स वर्ग प्लस 36Y बराबर शुन्ने यही वांचनिये अफकलज समीकरण है प्रथम कोटी एवं प्रथम घात के अफकल समीकरण को हल करने की विधिया प्रितक करणिये चरवाले अफकल समीकरण अब कलज समीकरण निमनी लिखित रूप का होता है दी वाई बटा दी एक्स बराबर एफ एक्स बटा जी वाई या जी वाई बटा एफ एक्स या एफ एक्स गोणा जी वाई उन्हें क्रमशा इस तरह से लिखा जा सकता है जी वाई डी वाई बराबर एफ एक्स डी एक्स या डी वाई बटा जी वाई बराबर एफ एक्स डी एक्स एवं इसके पस्चात वे समकलित हूँ उधारण अवकल समीकरण को हल कीजे दी वाई बटा डी एक्स बराबर एक्स माइनस वाई प्लस एक्स वर्ग गुणा एक्स गटा वाई हल दिया है दी वाई बटा डी एक्स बराबर एक्स गटा वाई प्लस एक्स वर्ग गुणा एक्स गटा वाई दाएं पक्ष से एक्स गटा वाई उभेनिष्ठ लेने पर हमें मिलता है dy बटा dx पराबर e की खाथ x प्लस x वर्ग गुणा e की खाथ घटा y चरूं का प्रत्य करण करते हैं तथा हमें मिलता है e की खाथ y dy पराबर e की खाथ x प्लस x वर्ग dx दोनों पक्षों का समा कलन करने पर हमें मिलता है y के सापेक्ष e की खाथ y का समा कलन बराबर x के सापेक्ष e की खाथ x जमा x वर्ग का समा कलन अर्थात e की खाथ y पराबर e की खाथ x प्लस x घन बटा 3 प्लस c ये दिये गए अफकलन समय करण का व्या पक्खल है समखातिये अफगलज समीकरण एक प्रथम अफगलज समीकरण के रूप में M, X, Y, D, X जमा N, X, Y, D, Y बराबर 0 को समखातिये कहा जाता है यदि capital M और capital N दोनों गुणांक फलन समानगात के समखातिये समीकरण हो हल विधी प्रतिस्थापन Y बराबर VX या X बराबर UY का उप्योग करते हैं प्रतिस्थापन के बाद परिणामी समीकरण, प्रतक करणिये समीकरण होता है उधारण अब कल समीकरण को हल कीजे DY बटा DX बराबर X वर्क Y बटा X घन जमा Y घन हल दिया है DY बटा DX बराबर X वर्क Y बटा X घन जमा Y घन इसे समीकरण एक नाम दीजिये ये एक समखातिये अवकलन समीकरण है हम Y बराबर VX रखेंगे X के सापेक्ष दोनों तरव अवकलन करने पर DY बटा DX बराबर X गुणा DV बटा DX जमा V अदेव समीकरण एक को इस प्रकार लिखा जा सकता है V जमा X गुणा DV बटा DX बराबर VX गन बटा X गन जमा V गन गुणा X गन V जमा X गुणा DV बटा DX बराबर V बटा 1 जमा V गन गटा V जो बराबर होगा V गटा V गटा V किखा चार बटा 1 जमा V गन के दोनों पक्षों पर समकलन करते हैं तथा हमें राब्त होता है X के सापेक्ष एक बटा X का समकलन बराबर गटा V के सापेक्ष एक जमा V गन बटा V किखा चार का समकलन x के मोट का लौग बराबर 1 बटा 3 V खन, घटा V के मोट का लौग जमा लौक C Vx के मोट का लौग बराबर 1 बटा 3 V खन, यह इंगित करता है ये इंकित करता है कि Y बटा C बराबर E की खाथ X घन बटा 3Y खन अथवा Y बराबर C गुणा E खाथ X घन बटा 3Y खन रहकिक अफगलन समिकरण रहकिक अफगलन समिकरण DY बटा DX जमा PY बराबर Q का हल जहां P और Q केवल X के फलन है निम्लिकित है जहां I.F समकलन गुणक का प्रतिक है तथा इसे नीचे दिये गए सूत्रों के माध्यम से प्राप्त किया जा सकता है I.F बराबर E की खाथ X के सापेक्ष P का समकलन यदि अफगलन समिकरण DX बटा DY जमा PX बराबर Q के रूप में हो जहां P और Q Y के फलन है और ना की X के या अचर के इस इस्तिती में समकलन समिकरण I.F बराबर E की खाथ Y के सापेक्ष P का समकलन है और हल X गुणा I.F बराबर Y के सापेक्ष Q गुणा I.F का समकलन जमा C है नोट यदि DY बटा DX का गुणांक I काई ना हो तब इसे इस दोरान I काई बनाया जाना चाहिए उधारण अफगलन समिकरण को हल कीजिए हल दिया गया है DY बटा DX जमा 3X वर्ग पाई बराबर 6X वर्ग इसे समिकरण एक से चिनहित करें PX बराबर 3X वर्ग और QX बराबर 6X वर्ग के साथ दिया हुआ समिकरण रहखिक है समाकलन गुणक को इस प्रकार प्राप्त किया जा सका है I.F पराबर E की खाथ X के सापेक्ष 3X वर्ग का समाकलन जो की बराबर है E की खाथ X घन के समिकरण एक को समाकलन गुणक से गुणा करने पर हमें मिलता है E की खाथ X घन गुणा DY बटा DX जमा 3X वर्ग गुणा E की खाथ X घन गुणा Y पराबर 6X वर्ग गुणा E की खाथ X घन अथवा D बटा DX गुणा E की खाथ X घन गुणा Y बराबर 6X वर्ग गुणा E की खाथ X घन दोनों पक्षों का समाकलन करने पर हमारे पास है E की खाथ X घन गुणा Y बराबर X के सापेक्ष 6X वर्ग गुणा E की खाथ X घन का समाकलन बराबर 2 गुणा E की खाथ X घन जमा सी Y के लिए हल करने पर हमें मिलता है Y बराबर 2 गुणा C गुणा E की खाथ घटा X घन क्या आप जानते हैं गोट फ्रियेद विलहेम लेबनीज ने चर प्रितक करण की विधी दी उन्होंने रहकिक अफकलन समी करण का हल भी प्रतान किया सारांज आईए हमने जो कुछ तीका है उसे संक्षेप में दोहराएं एक समी करण जिसमें स्वतंत्र चर आश्रिचर एवं उनके अफकलज समलित होते हैं एक अफकलन समी करण कहलाता है अफकलन समी करण की कोटी अफकल समी करण में उपस्थित उच्चतम अफकलज होती है अफकल समी करण में उपस्थित उच्चतम कोटी के अफकलज की उच्चतम खात उस अफकलज समी करण की खात कहलाती है एक N.V. कोटी के अवकल समी करण के लिए व्यापग हल एक ऐसा हल है जिसमें हल में अचर राशी C का मान बदल सकता है एक N.V. कोटी के अवकल समी करण के लिए विशिष्ट हल एक ऐसा हल है जिसमें अचर राशी C का एक विशिष्ट मान होता है इस प्रकार के हल प्रारंभिक मान की समस्याओं में होते हैं यदि दो चरूं के बीच के समीकरण में N स्वेच अचर सम्मलित हो तब इन स्वेच अचरूं को हटा कर प्राब्द अवकलन समीकरण N घातिय होगा प्रिधक करणिये चर के साथ अफकलन समी करण में सर्व प्रथम हम चरों का प्रथक करण करते हैं एवं फिर उनका समा करण करते हैं प्रथम कोटी के अफकलन समी करण के निम्न रूप को समघातिये कहा जाता है यदि दोनों गुणांक फलन M तथा N एक समान घात के समघातिये समी करण हो सर्व प्रथम हम Y बडाबर VX कमान रखते हैं तथा फिर परिणामी समी करण प्रिधक करणिये चर होता है रेखिक अफकलन समी करण DY बटा DX जमा PY बराबर Q का हल Y गुणा समाकलन कुणक बराबर X के सापेक्ष Q गुणा समाकलन कुणक का समाकलन जमा सी जहां I.F समाकलन कुणांक का प्रतीक है बराबर E की घात X के सापेक्ष P का समाकलन जहां P तथा Q X के फलन है यदि अफकलन समी करण के रूप में DX बटा DY जमा PX बराबर Q लिया जाता है तब इसका हल है X गुणा समाकलन कुणांक बराबर Y के सापेक्ष Q गुणा समाकलन कुणांक का समाकलन जमा सी जहां I.F बराबर E की घात Y के सापेक्ष P का समाकलन जहां P और Q Y के फलन है ना कि X या अचर के झाल झाल